नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है Hester Biosciences के शेयर्स में आज शानदार तेजी देखने को मिली। आज इस शेयर का प्राइस बीएसई पर 19% बढ़कर 2955 रुपीस पर पहुंच गया था। हालांकि बाद में तेजी थोड़ी कम हो गई। दो दिनों में ये शेयर 33% तक बढ़ चुका है। इस शेयर में तेजी की वजह कंपनी की एक स्टेटमेंट है। Hester Biosciences अहमदाबाद की कंपनी है। कंपनी के अकॉर्डिंग उसने Corona वैक्सीन के प्रोडक्शन के लिए गुजरात सरकार के साथ एग्रीमेंट किया है। भारत बायोटेक से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के बाद Hester Biosciences वैक्सीन का प्रोडक्शन करेगी। आपको बता दें कि भारत बायोटेक ने ही कोवैक्सीन को बनाया है। ये शुरुआती दो वैक्सीन में से एक है जो देश में लोगों को लगाई जा रही है। अगर आप फाइनेंस से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस डेली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। नेक्स्ट अपडेट है Lenskart के according global investment firm KKR Lenskart में 95 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेगी। Lenskart ने कहा है कि ये इन्वेस्टमेंट सेकेंडरी स्टेक एक्विजिशन के जरिए किया जाएगा। इस डील के तहत करंट इन्वेस्टर टीपीजी ग्रोथ और टीआर कैपिटल Lenskart में अपनी हिस्सेदारी का एक हिस्सा बेचेंगे। इन इंस्टीट्यूशंस ने 2014 के एंड में Lenskart में इन्वेस्ट किया था। KKR के अकॉर्डिंग वो अपने एशियन प्राइवेट इक्विटी फंड से ये इन्वेस्टमेंट कर रही है। नेक्स्ट अपडेट है Tata group की कंपनी Voltas और Godrej Group की Godrej Appliances Pfizer और Moderna की Corona वैक्सीन के लिए स्टोरेज यूनिट्स बना रही है। इन वैक्सीन को बहुत कम टेम्परेचर पर स्टोर करना पड़ता है। गोदरेज और टाटा न सिर्फ वैक्सीन स्टोरेज यूनिट्स का प्रोडक्शन बढ़ा रही है बल्कि टेक्नोलॉजी भी अपग्रेड कर रही है। कोल्ड चेन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की एक और कंपनी ब्लू स्टार भी कोवैक्सीन और कोविशील्ड के लिए मेडिकल रेफ्रिजरेटर यूनिट का प्रोडक्शन बढ़ा रही है। जल्दी ही बड़ी संख्या में इनकी सप्लाई की जाएगी। साथ ही company Russian vaccine Sputnik 5 और जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन के लिए भी स्टोरेज यूनिट्स बना रही है। नेक्स्ट अपडेट है Covid की वजह से Health Insurance क्लेम्स का डेटा इस फाइनेंशियल ईयर में अभी से काफी हाई लेवल पर पहुंच चुका है। 1 अप्रैल 2021 से लेकर अब तक Covid की वजह से हुए health insurance claim last financial year में फाइल हुए क्लेम्स के 57% पर पहुंच चुके हैं। नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के क्लेम्स में तेज ग्रोथ देखी गई है और अगर ऐसा ही रहा तो इससे उनकी बैलेंस शीट अफेक्ट हो सकती है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 31 मार्च तक हेल्थ इंश्योरेंस समेत नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज को Covid-19 के ट्रीटमेंट के लिए 9.8 लाख क्लेम्स रिसीव हुए, जिनकी वैल्यू 14,560 करोड़ रुपीस थी। 14 मई 2021 तक ये डेटा 22,955 करोड़ रुपीस के 14.8 लाख क्लेम्स तक पहुंच गया। इसका मतलब ये है कि फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के पहले 44 डेज में Covid क्लेम्स का अमाउंट 8,385 करोड़ रुपीस पर पहुंच गया, जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर में Covid क्लेम्स का 57% है। नेक्स्ट अपडेट है डिजिटल ट्रांजैक्शन करने वालों के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इन्फॉर्मेशन जारी की है। सेंट्रल बैंक के अकॉर्डिंग टेक्निकल अपग्रेड के चलते NEFT सर्विस 23 मई को कुछ घंटों के लिए काम नहीं करेगी, इसीलिए कस्टमर्स पहले से NEFT के जरिए पैसों के ट्रांसफर को लेकर प्लान कर लें। आरबीआई का कहना है कि NEFT सर्विस के परफॉर्मेंस और रेगुलेशन को बेहतर बनाने के लिए टेक्निकल अपग्रेड किया जा रहा है। ये अपग्रेड 22 मई 2021 को बिजनेस बंद होने के बाद होगा। इसकी वजह से 22 मई खत्म होने के बाद रात 12 बजे से लेकर रविवार 23 मई को दोपहर 2 बजे तक NEFT सर्विस अवेलेबल नहीं होगी। नेक्स्ट अपडेट है, Shilpa Medicare के शेयर्स में आज कारोबार के दौरान शानदार ग्रोथ देखने को मिली। कंपनी ने डॉक्टर रेड्डीज के साथ स्पुतनिक 5 वैक्सीन के प्रोडक्शन और सेल्स के लिए 3 साल का एग्रीमेंट किया है। इस खबर के चलते ही आज इस शेयर में शानदार तेजी देखने को मिली। एक्सचेंज को दी गई जानकारी में Shilpa Medicare ने बताया है कि उसने अपनी wholly own subsidiary Shilpa biologicals के जरिए ये एग्रीमेंट किया है। इस एग्रीमेंट के तहत कंपनी के धारवाड़ कर्नाटक स्थित यूनिट में वैक्सीन का प्रोडक्शन होगा। पहले 12 महीनों में कंपनी इस वैक्सीन के 5 करोड़ डोजेस तैयार करेगी। आपको बता दें कि डॉक्टर रेड्डीज ने भारत में इस वैक्सीन के प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड के साथ एग्रीमेंट किया है। इस एग्रीमेंट के तहत डॉक्टर रेड्डीज स्पुतनिक 5 की टेक्नोलॉजी शिल्पा बायोलॉजिकल्स को ट्रांसफर करेगी। नेक्स्ट अपडेट है, Mahindra Logistics ने oxygen on wheel service Chennai में भी शुरू कर दी है। इससे पहले कंपनी पंजाब और महाराष्ट्र समेत देश के कई राज्यों और शहरों में ये सर्विस शुरू कर चुकी है। इस सर्विस के तहत कंपनी कोरोना के मरीजों तक ऑक्सीजन सिलेंडर पहुंचा रही है। महिंद्रा ग्रुप के चीफ आनंद महिंद्रा ने ट्वीट करके Chennai में Oxygen on wheel सर्विस शुरू होने की जानकारी दी है। इसमें कहा गया है कि Chennai 8वां शहर है जिसमें कंपनी ने सर्विस की शुरुआत की है। कंपनी दूसरे शहरों में भी जल्द ही ये सर्विस शुरू करने वाली है। नेक्स्ट अपडेट है, Honda Motorcycle and Scooter India ने Covid-19 महामारी की second wave की वजह से देश में सभी डीलरशिप पर Warranty और Free सर्विस के पीरियड को 31 जुलाई तक बढ़ा दिया है। कंपनी के अकॉर्डिंग ये एक्सपेंशन उन कस्टमर्स के लिए लागू है जिनके व्हीकल्स की Free सर्विस, Warranty और एक्सटेंडेड Warranty 1 अप्रैल से लेकर 31 मई 2021 के बीच खत्म हो रही थी। कई राज्यों में मूवमेंट पर रिस्ट्रिक्शंस होने की वजह से कस्टमर्स को भरोसा दिलाते हुए कंपनी ने कहा है कि वो 31 जुलाई 2021 तक इन सर्विसेज को ले सकते हैं। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।